नमस्कार जी, मैं आपका अपना सुमित प्रताप सिंह, आप सभी मित्रों का आपके अपने YouTube channel R S properties India में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, आर एस प्रॉपर्टीज़ प्रत्येक प्रकार की प्रॉपर्टीज़ को खरीदने का और सेल कराने का काम बखूबी करती है। अगर आपके पास कोई प्रॉपर्टी है भारत के किसी भी कोने में जिसे आप सेल करना चाहते हैं तो हमारे माध्यम से शीघ्र अतिशीघ्र उसे सेल करा सकते हैं। आज की प्रॉपर्टी काफ़ी स्पेशल होने वाली है क्योंकि आप ये तारबंदी देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे तरीके से हो रखी है और रोड भी आपको 25 से 30 फीट का यहाँ मिल रहा है। तो चलिए सबसे पहले ज़मीन की लोकेशन और उसकी कीमत के बारे में बात करते हैं, फिर बात करेंगे उसके आगे के अन्य पॉइंट्स के बारे में। ज़मीन जो है आप ग्राम नोट कर सकते हैं, इसका ग्राम रहेगा आपका कालिकापुर, जो भूमि से एक किलोमीटर की कुल दूरी पर है। आगे अगर हम बात करें तहसील की, तो तहसील जो है वो आपकी कलान रहने वाली है, जो कि भूमि से तकरीबन 23 किलोमीटर की कुल दूरी पर रहेगी। आगे बात करें ब्लॉक की, तो ये आपका मदनापुर ब्लॉक रहेगा, ये ज़मीन से कुल 30 किलोमीटर की दूरी पर है। आगे अगर हम बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट की, तो ये रहेगा आपका शाहजहाँपुर। जी हाँ, शाहजहाँपुर में ये आपकी ज़मीन जो शाहजहाँपुर की दूरी है वो आपकी 55 किलोमीटर की रहेगी और स्टेट रहेगा आपका उत्तर प्रदेश। यूपी की ये शानदार ज़मीन आपको जो कीमत है वो आपकी रहेगी पैंसठ हज़ार रुपये बीघा। जी हाँ, ये जिस खेत की जुताई यहाँ हो चुकी है तो इस खेत की जो कीमत है वो बेहद कम यहाँ रहेगी। चलिए आगे बात करते हैं। ज़मीन का जो कुल रकबा है वो आपका लगभग 80 बीघा या उससे अधिक रहेगा। और बात की जाए यहाँ एकड़ में बीघे की, तो ये आपके 6.25 सवा छः बीघा भूमि आपकी पर एकड़ यहाँ रहेगी। चलिए आगे बात करते हैं। ज़मीन पर जो रोड है आपका वो आपका 20 फीट का चक रोड आपको मिल जाएगा इस भूमि पर, और साथ ही साथ आपको मिलता है यहाँ एक डामर रोड जो ज़मीन से कुल एक किलोमीटर की दूरी पर रहेगा। उसके बाद अगर हम बात करें तो आपका जो हाईवे है वो देखिए नया हाईवे तैयार हो रहा है यहाँ। ये आपका रहेगा परहू से बुधवाना तक। जी हाँ, परहू से बुधवाना तक ये आपका हाईवे न्यू तैयार हो रहा है, जो ज़मीन से कुल दो किलोमीटर की दूरी पर रहेगा। बाकी का आपका अन्य हाईवे जो है जो आपका हजरतपुर हाईवे रहेगा, वो भूमि से 10 किलोमीटर की कुल दूरी पर रहेगा। तो हाईवेज़ के काफ़ी नज़दीक है ये भूमि, मात्र पैंसठ हज़ार रुपये प्रति एक बीघा की कीमत में। चलिए आगे बात करते हैं। ज़मीन जो है वो एक सामान्य वर्ग के व्यक्ति की है, तो ये काफ़ी बढ़िया है सामान्य वर्ग के व्यक्ति की ये भूमि, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। आगे बात करें देखिए फ्रंट की, तो फ्रंट आपको यहाँ मिल जाता है लगभग 300 मीटर का, 300 मीटर का फ्रंट। और फसल की बात की जाए तो आपको यहाँ सभी प्रकार की फसलें, जैसे कि फ़िलहाल तो गेहूँ और सरसों इस भूमि पर गेहूँ बो दिया गया है। तो उसके बाद अगर हम बात करते हैं लाइट्स की, तो लाइट्स ज़मीन से एक किलोमीटर की दूरी पर रहेगी। पानी की बात करें तो दो बोर आपको इस भूमि पर मिल जाते हैं इस शानदार भूमि पर। दोनों बोर जो रहेंगे वो आपके लगभग 35 से 40 फीट की गहराई पर यहाँ पानी है, तो उन पर इस शानदार पानी पर आपका बोर भी दो आपको यहाँ मिल जाएंगे। पास में अगर बात की जाए मार्केट की, तो आपका कुडरिया मार्केट जो है एक किलोमीटर की दूरी पर, परौर आपका दो किलोमीटर की दूरी पर, और बड़ा कलान जो है मार्केट रहेगा वो आपका रहेगा, बड़ा मार्केट कलान रहेगा तेईस किलोमीटर की कुल दूरी पर। अच्छा, आगे बात करते हैं। ज़मीन को जो बेचने का कारण है वो पैसों की आवश्यकता रहेगा। आबादी की बात की जाए तो एक किलोमीटर की दूरी पर आपको आबादी मिलेगी ग्राम कालिकापुर में, कल कलिकापुर में। और बस स्टैंड की बात की जाए तो ये आपका कलान रहेगा ज़मीन से तेईस किलोमीटर की कुल दूरी पर। स्टेशन की बात करें तो बदायूं पैंतालीस किलोमीटर की दूरी पर। और धार्मिक विशेष में जो है आपकी आबादी 90 परसेंट हिंदू आबादी रहेगी। और जाति विशेष में बात की जाए तो ये आपके पंडित ठाकुर, सरदार बनिया और धीमर लोगों की जाति विशेष में यहाँ लोग निवास करते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए। आपका हमारे चैनल पर नए कस्टमर्स हैं तो आप हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। और सभी लोगों से निवेदन है कि वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करिए, जैसा कि आप हमेशा करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। बेहद जल्द मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में। नमस्कार।